मेरे प्यारे वाईयों, मिल्टी फार्म आन इंडे से आईयों साथियों हम लोगों ने मिल्टी फार्म में बहुत साल बड़ी अच्छी से बुजा रहे हैं लेकिन बड़े दुक के साथ कर रहे हैं हमारे वीद्टी फार्म बंद किये जा रहे हैं भाई शाव मैं बतारा आखो देखी, आर्मी के उसर आये बारी सोरी है, दंडे लेके खड़े हुए हैं जंदेरे के खड़े हुए हैं बारिस हो रही है और जानवरों को पकड़ पकड़ जवस्ती गाड़ी में आर्मी की गाड़ी में धखे ले जा रहे हैं ना उनको चारा खिलाने दे रहे हैं ना पानी बिलाने दे रहे हैं जवस्ती खड़े होगे आर्मी के हम लोगोंने मना कर दिया हमने इनलोड करेंगे ऐसे बारिश में जानवर हैं देदे आप लेजिए किसी नहीं नहीं सुनी जवस्ती 20-20 गाड़ियों में ठोसते गए सारा फारम हमने देखते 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 खाली कर दिया उसके बाद भी छोटे बच्चे थे गाईयों के उनका भुचेड दिया एक एक गाड़ी में 20-20 बच्चे चलाद की तरह काम किया है इसलिए भाई साव हमने तक देखा हुआ है और सब एक होकर अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है सब आवादो सब जोसमें हो बात मता की जैवलो और मिल्टी फारू को बचाने की अभी भी गुण्यास है क्योंकि जो हमारा मिल्टी फारू का बोद है ऐसा बोद हिंदुस्तान में कहीं नहीं मिल सकता खाली पोद्र का गोला हुया कास्टिक सोडा लगा हुया रिफाइन मिला हुया इसलिए सब भाईयों से नियतन है सब संगठी तो होके अवाज उठाओ हिंदुस्ती का साथ तो अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है हमारा फारू बुच सकता है हम संगरस करेंगे क्योंकि ये आर्मी के जवनों को हम सेना वहां बोडर पे जाके भी दूद पिलाते हैं अगर ये प्राविट संस्ता ही वहां जाएंगे कोई नहीं जाएगा ये तो हमी मिल्टी फारू के करम चारी है कितनी बार लड़ाईया हुई हम बोडर पे भी जा जाके दूद दिया है इसलिए अभी कोई वो समय नहीं खड़ा हुए संगरस करो मिल्टी फारू जो बचे हुए जो टूटके बचे हुए आगे चलेंगे और अगर संद्धित नहीं हुए तो मैं फारं देखके आ रहा हुए मेरे आगे कैसे जलाद करते हैं से इसलों को जान वो ठोड़ ठोस को भेज दिया गया वो दिन दूर नहीं अब आज उठाओ और नंदू जी का साथ दो संगरस करो अभी भी में को पूरी उमिद है हमारे बाकी बचे वरे फारं बस सकते हैं सब भाईयों से मिवदन है इनका साथ दो नहीं तो अभी भाई साहब ये देखते रहो कुछ नहीं होगा यहीं कहते हैं मैं सोब का दन्यवाद करता है जो अभी तनी दूर दूर से आए अभी पीछे ने अचना फारं उमीद है अभी और उमीद के सारे ही सब को चलता है धन्यवाद